हेलो दोस्तो आज का टोपिक है कि गुस्सा कैसे कंट्रोल करें अगर आपको बहुत ज्यादा गुस्सा आता है तो इस वीडियो को लाश्ट तक जोड़ देखें क्योंकि इस वीडियो में आज मैं आपको ऐसे तीन टिप्स दूँगा जिसको फोलो करने के बाद आपका गुस गुस्सा बिल्कुल कम हो जाएगा और आप अपने गुस्से को कंट्रोल कर पाएंगे और अपनी लाइफ में आगे खुश रह सकेंगे तो चले स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो तो सबसे पहले टिप है कि कुछ खालो अगर आपको जब भी गुस्सा आ रहा होता है तो मतलब आपका पेट खाली है क्योंकि जब भी हमारे पेट खाली होता है तो हमें बहुत ज्यादा गुस्सा आता है तो अगर आपको गुस्सा आ रहा है तो कुछ खालो और इससे आपको गुस्सा बहुत ज्यादा कम हो जाएगा और बिल्कुल खतम हो जाएगा क्योंकि यह बहुत ही वर्किंग टिप है क्योंकि जब भी हमें गुस्सा आता है तो हमारे पेट खाली होता है और अगर हम को अभी गुश्सा आए, तो कोसेटि करो कि आप अपना फिवरिट सौंग अजै क्योंकि सौंग सौने से हमारा मूड बहुत ही जल्दी अच्छा हो जाता है और हमारा गुश्सा भी बिल्कुल सांत now जाता है, तो कभी भी आपको अपना गुसा सांथ करना है और अपना मूड अच्छा करना है तो अपने कानों में एरफोन लगाओ और बहुत ही फुल वॉल्यूम में सौंग सुनों कि सुनने से हमारा मूर बहुत ही जल्दी बहुत ही अच्छा हो जाता है और हमें इस भी बात पर गुस्सा आता है वो भी बिल्कुल सांत हो जाता है और हम खुश हो जाते हैं तो यह थी हमाई tip number two की song सुनो यह बहुत ही effective है और आप कभी भी आपको गुसा है तो कभी भी try कीजेगा आप अपने कानों में एरफोन लगा के full volume में song सुनो आपके favorite song सुनो इस जब का mood बहुत ही जल्द बहुत ही कम टाइम में बहुत ही अच्छा हो जाएगा और आप को गूल सारा है उस जगह से निकल के कहीं बहुत ही और क्योंकी जब हम गूमने निकलते हैं तो हम लोगों को देखते हैं हम देखते हैं आगे पीछे क्या माहूल है हम ने चर को देखते हैं जो देखने के बाद हमारा उससा धिरे-देर कर सान्थ हो जाता है suggय बहुत ही working नमबर त्री कि कहीं घूमने निकल जाओ सो ये थी हमाईर तीन टिप्स जिसको फॉलो करने के बाद आपका गुसा बहुत ही कम टाइम में बिल्कुल सांत हो जाएगा सो चले इसका रिवीव ले ले लेते हैं सो सबसे पहले टिप है कि कुछ खा लो जब भी हमें बोग लगती है तब भी हमें गुसा आता है सो अगर हम अपने पेट को कुछ खिला देंगे और कुछ खा के बिल्कुल फुल हो जाएगे तो हमारा गुसा भी बहुत ही जल बिल्कुल खतम हो जाएगा और हम बिल्कुल सांत हो जाएगे तो यह हमाई टिप नमबर वन की कुछ खालो और टिप नमबर टू सोंग सुनो जब भी हमें गुशा आता है तो हम कोसिश करें कि अपने फेवरिट सोंग सुने और अपने कानों में एरफोन लगा के बहुत ही फुल वोल्यूम में बहुत ही तेज ने फेवरिट सोंग को सुन कि हम नेचर देखें वहां के आसपास घुमते वे लोगों को देखें और हमारा मूड भी अच्छा हो जाए और हमारा गुस्ता भी बिल्कुल सांत हो जाए तो यह थी हमारे टिप नमबर ट्री की घुमने चले जाओं तो यह थी हमारे तीन टिप्स अगर आपको हमारे झाल